हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Mogli Thim cake. तो जिस बच्चे के लिए Mogli Thim cake बनाया गया जा रहा है उस बच्चे को मोगली देखना बहुत पसंद है। वो हमेशा ही मोगली देखता है। तो उसकी मम्मी ने उसी के मतलब जैसे उसकी चॉइस थी कि भाई वो मोगली देखता है, अभी ज़्यादा बड़ा नहीं है, तीन चार साल का ही है, लेकिन उसे मोगली बहुत पसंद है। तो इसीलिए ये Mogli Thim का जो केक का ऑर्डर आया था मेरे पास एक दिन पहले आया था। और मैं जिस एरिया में रहती हूँ, मतलब जहाँ पर मैं गाँव में रहती हूँ, तो वहाँ पर इस तरह से कोई टॉपर नहीं मिलते और टॉपर ले जाने के लाने के लिए मुझे काफ़ी दूर जाना पड़ता है। तो मैं एक दिन मतलब कोई था भी नहीं जिसके साथ मैं चली जाती। तो हमारे यहाँ से मार्केट काफ़ी दूर, मार्केट मार्केट तो है नज़दीक है, लेकिन जहाँ पर ये केक के टॉपर वगैरह मिलते हैं ना, तो पच्चीस तीस किलोमीटर दूर मिलते हैं। तो इसलिए मैंने ये हमारे गाँव में एक प्रिंट आउट था, तो उससे मैंने Mogli Thim के जो मेरे जो Mogli Thim थे ना, उससे मैंने प्रिंट आउट करवाया और मैंने घर में ही ये टॉपर तैयार करे। मुझे इन टॉपर को तैयार करने में पूरा एक दिन <laughs> पहले से ही दोपहरी में लगी गई थी, तो वो टॉपर मैंने तैयार करके रख लिए थे। तो अगले दिन जैसे ही मुझे ऑर्डर आया, मैंने तुरंत ही प्रिंट आउट के लिए दे दिया था। वो जो फोटो कॉपी करते हैं ना गाँव में, उन्हीं से मैंने ये प्रिंट आउट निकलवा लिए थे। और फिर उनको मैंने अपने जो स्टिक होती है ना, उसके साथ ज्वाइंट करके ये मैंने टॉपर तैयार कर दिए थे। तो जिन्होंने ये केक बनवाया था उनका ये कहना था कि मतलब डार्क कलर नहीं चाहिए, बिल्कुल लाइट कलर चाहिए। अब Mogli Thim cake है वो तो डार्क ही बनता है, क्योंकि जंगल तो हरा भरा रहता है, लेकिन उनके कहने पर मैंने बहुत ही कम कलर यूज किया है। तो यहाँ पर मैंने जो बेस है इसका बनाया है नीले रंग का, और एक मैं बनाऊंगी हल्का हल्का ग्रीन कलर का। तो ये नीचे वाला बेस है, इसको हम तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये पाइनएप्पल केक जो उन्होंने बोला था पाइनएप्पल केक बनाने के लिए, तो पाइनएप्पल ही केक बना रही हूँ। लेकिन ये केक टू के जी का था और मतलब जो मैंने थीम वगैरह थी वो तो एक दिन पहले बना के रख दी थी, आज सिर्फ मुझे केक बनाना था। तो मुझे उस दिन दो केक के ऑर्डर थे, तो एक तो ये टू टेयर केक था और एक केक और था मेरा चॉकलेट केक, तो उसका मैंने तैयार किया था। तो ये देखिए, अब यहाँ पर मैं हल्का ग्रीन कलर, क्योंकि Mogli Thim cake है तो जंगल थीम टाइप में हो गया, और ये मतलब जंगल हमेशा हरा भरा ही रहता है। अब मैं डार्क कलर यूज नहीं कर सकती थी तो, लेकिन मैंने हल्का लाइट पिस्ता ग्रीन कलर यूज करा, ऊपर मैंने बिल्कुल स्काई ब्लू यूज किया। और इस तरह से मैंने दोनों जो मेरा केक थे ना, दोनों मैंने रख दी। अब ये मैंने ग्रास वाली नोजल ली थी, तो इसमें जो ग्रास वाली नोजल में ना मेरे से ग्रास अच्छे से बन नहीं रहा था, क्योंकि मेरी जो क्रीम थी वो थोड़ा सा हार्ड थी, और ना ग्रास के लिए मुझे एकदम से हल्का लाइट क्रीम चाहिए होती थी, तो मैं इस तरह से ये नहीं कर पाई थी। तो ये देखिए, ये सारे टॉपर मैंने प्रिंट आउट निकलवा के फिर उसकी कटिंग करके और उसे मतलब एक गत्ते पे चिपका कर इस तरह से मैंने स्टिकर तैयार करे हैं। तो आपको ये स्टिकर कैसे लगे ज़रूर मुझे कमेंट्स दे के बताइए। और ये हमारा मोगली जो थीम था ना, वो केक तैयार हो गया। गाँव में ही मैंने, ना मुझे बाहर जाना पड़ा ना कुछ, गाँव में ही मैंने इस तरह से ये टॉपर तैयार कर दिए। और ये देख लिए हमारा भालू, मोगली, और इसमें सभी हमारे जो थे सब बंदर सब आ गए हमारे सब सारे टॉपर। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पर्पल कलर की क्रीम जो मैंने अभी केक बनाया था उसमें बच गई थी, तो वो मैंने इसके अंदर थोड़े थोड़े फूल बना दिए और, और कलरफुल स्प्रिंकल चारों तरफ लगा दिए थे। तो ये देखिए हमारा Mogli Thim cake बनके एकदम से तैयार हो गया। आपको ये केक कैसा लगा? अगर आपको पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताएं और मुझे ये ज़रूर बताएं कि जो मैंने ये हाथ से टॉपर बनाया ये टॉपर कैसे लगे, आप ज़रूर मुझे कमेंट्स देके बता सकते हैं। और आपको ये केक कैसा लगा आप बनाइए और अपने ग्रुप में भी शेयर कीजिए। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।